What is the difference between convex lens and concave lens? दोस्तों, lens एक ऐसा tool होता है जो कि light beam को reflection के द्वारा converge या फिर diverge करता है converge यानि कि किसी एक point पे और diverge यानि कि फैल जाना और lens के आकार के आधार पर इन्हें दो type में बाटा गया है concave lens और convex lens दोस्तों, convex lens या फिर converging lens के दोनों surface बाहर की और निगले होते हैं और ये beach में मोटा होता है और edges पे पतला होता है और ये light को converge करता है यानि कि एक बिंदू पे focus करता है और convex lens real और virtual दोनों image फॉर्म करता है और इसका इस्तमाल गारियों के flashlight में और दरवाजों के जो peep holes होते हैं उन में किया जाता है दोस्तों, concave lens या diverging lens के दोनों surface अंदर की और होते हैं और ये जो edges पे मोटा होता है और बीच में पतला होता है जिससे कि आप convex और concave में difference पता कर सकते हैं तो जो भी light concave lens में पता है उसे ये diverge करता है यानि कि फैल जाता है दोस्तों, concave lens हमेशा एक virtual image ही produce करता है और इसका इस्तमाल आखों के lens के लिए microscope में और telescope जैसी चीजों में किया जाता है